नमस्कार अर्गस अपडेट को स्वागत कोच्छी मिचिन में प्रतमें हेडलाइन्स नमस्कार अर्गस अपडेट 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 कोच्छी मिचिन में प्रतमें हेडलाइन्स अभी ऐसा आउसर आता है तब सारे तिर्थों का एक साथ संगम हो जाता है आज एक राष्ट के रूप में भारत के लिए भी ऐसा ही पवित्र अवसर है आज हमारे स्वादिंता संगराम के कितने ही पुन्यतिर्थ कितने ही पवित्र केंद्र सावर्मति आश्रम से जुड़े रहे हैं स्वादिंता संगराम की पराकाश्टा को प्रणाम करने वाली अन्नमान की सल्यूलर जेल अरुनाचल प्रदेश से एंगलो इंडियन वार की गवा की केकर मौनिंग की भुमी मुंबई का अगस्त क्रांती मैदान पंजाब का जलिया वाला बाग उत्तर प्रदेश का मेरत काकोरी और जासी देश भर मैंसे कितने ही स्थान पर आच एक साथ इस अम्रुत महवसव का स्री गनेश हो रहा है ऐसा लग रहा है जैसे आजहादी के असंख्य संगर्ष असंख्य बलिदानों का और असंख्य तपस्याओं की उर्जा पूरे भारत में एक साथ पुनर जागरुत हो रही है मैं इस पुन्य अवसर पर बापु के चरणों में अपने स्रधा सुमन अर्पित करता हूँ मैं देश के स्वाधिन्ता संग्राम में अपने आपको आहूत करने वाले देश को नेत्रुत्व देने वाली सभी महान विभुत्यों के चरणों में आदर पुर्वक नमन करता हूँ उनका कोटी कोटी बंदन करता हूँ मैं उन सभी वीर जवानों को भी नमन करता हूँ जिनोंने आजादी के बाद भी राष्ट रक्षा की परंपरा को जीवित रखा देश की रक्षा के लिए सर्वोच्च बलिदान दिये शहीद हो गए जिन पुन्य आत्माओं ने आजाद भारत के पुन निर्माण में प्रगती की एक एक इट रखी 75 वर्ष में देश को यहां तक लाए मैं उन सभी के चर्णों में भी अपना प्रणाम करता हूँ साथियों जब हम गुलामी के उस दौर की कलपना करते हैं जहां करोडों करोडों लोगों ने सद्यों तक आजादी के सुबह का इंतजार किया तब यह एसास और बढ़ता है कि आजादी के 55 साल का उसर कितना आयतिहासिक है कितना गवरव शाली है इस परव में शास्वत भारत की परंपरा भी है स्वाधिन तासंगराम की परचाई भी है और आजाद भारत के गवरवानवित करने वाली प्रगती भी है इसलिए अभी आपके सामने जो प्रेजेंटेशन रखा गया उसमें अमरुत महोच्शव के पांच स्तंभों पर विशेश जोर दिया गया है freedom struggle, ideas at 75, achievements at 75, actions at 75 और results at 75 ये पाँचों स्तम आजादी की लड़ाई के साथ साथ आजाद भारत के सपनों और कर्तवियों को देश के सामने रखकर आगे बढ़ने की प्रेरणा देंगे इनी संदेशों के आधार पर आज अमरुत महोसव की वेबसाइट के साथ चर्खा अभ्यान और आत्म निर्वर इंक्यूबेटर को भी लॉंच किया गया है भायों और बेहनों इतिहाँ साक्षी है कि किसी राष्ट का गवरव तबी जागरत रहता है जब वो अपने स्वाभिमान और बलिदान की परंपराओं को अगली पीडी को भी सिखाता है सौंसकारित करता है उन्हें इसके लिए निरंतर प्रेरित करता है किसी राष्ट का भविश तबी उजवल होता है जब वो अपने अतीत के अनुभवों और विरासत के गर्व से पल पल जुड़ा रहता है फिर भारत के पास तो गर्व करने के लिए अथा भंडार है सम्रुद्ध इतिहास है चेतना मैं सांसकृतिक विरासत है इसलिए आजादी के 75 साल का ये अवसर एक अम्रत की तरह वर्तमान पीजी को प्राप्त होगा एक ऐसा अम्रत जो हमें प्रतिपल देश के लिए जीने देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरित करेगा साथियों हमारे यहां वेदों में एक वाक्य है मृत्यो मृक्षिय मामृताम अर्थात हम दूख कष्ट कलेश और विनास से निकल कर अमृत की तरब बढ़ें अमरता की और बढ़ें यही संकल्प आजादी के इस अमृत महोत्सव का भी है आजादी का अमृत आजादी का अमृत महोत्सव यानि आजादी की उर्जा का अमृत आजादी का अमृत महोत्सव यानि स्वाधीन ता से नानिवसे प्रेणाओं का अमृत आजादी का अमृत महोत्सव यानि नए विचारों का अमृत नए संकल्पों का अमरूद आजहादी का अमरूद महोचव यानि आत्म निर्भरता का अमरूद और इसलिए ये महोचव राष्ट के जागरन का महोचव है ये महोचव सुराज के सपने को पुरा करने का महोचव है ये महोचव वैश्विक शांति का विकास का महोचव है साथियों अमरूद महोचव का सुभारम दांडी यात्रा के दीन हो रहा है उस एतिहासिक छण को पुनरजीवित करने के लिए एक यात्रा भी अभी शुरू होने जा रही है यद्बूत संयोग है कि दांडी यात्रा का प्रभाव और संदेज भी वैसाही है जो आज देश अमरुत महोत्सों के माध्यम से लेकर आगे बढ़ रहा है गांदी जी की इस एक यात्रा ने आज़ादी के संगर्ष को एक नई प्रेणा के साथ जन जन से जोड दिया था इस एक यात्रा ने अपनी आज़ादी को लेकर भारत के नजरिये को पूरी दुनिया तक पहुचा दिया था ऐसा एतिहासिक और ऐसा इसलिए क्योंकि बापू की दांडी यात्रा में आज़ादी के आगर्ष के साथ साथ भारत के स्वभाव और भारत के संसकारों का भी समावेश था हमारे हां नमक को कभी उसकी कीमत से नहीं आका गया हमारे हां नमक का मतलब है इमानदारी हमारे हां नमक का मतलब है विश्वास हमारे हां नमक का मतलब है वफादारी हम आज भी कहते हैं कि हमने देश का नमक खाया है ऐसा इसलिए नहीं क्योंकि नमक कोई बहुत किमती चीज है ऐसा इसलिए क्योंकि नमक हमारे हां स्रम और समानता का प्रतीक है उस दौर में नमक भारत की आत्मनिर्भरता का एक प्रतीक था अंग्रेजों ने भारत के मुल्यों के साथ साथ इस आत्मनिर्भरता पर भी चोट की भारत के लोगों को इंग्लेंड से आने वाले नमक पर निर्पर हो जाना पड़े गांधी जी ने देश के उस पुराने दर्द को समझा जन जन से जुड़ी उस नब्ष को पकड़ा और देखते ही देखते ही अंदोलन हर एक भारतिय का अंदोलन बन गया हर एक भारतिय का संकल्प बन गया साथियों इसी तरह आजादी की लड़ाई में अलग-अलग संग्रामों अलग-अलग गटनाओं की भी अपनी प्रेणाए है अपने संदेश हैं जिने आज का भारत आत्म साथ कर आगे बढ़ सकता है 1857 का स्वातंत संग्राम मात्मा गांधी का विदेश से लोटना देश को सत्याग्रे की ताकत फिर याद दिलारा लोकमान्य तीलक का पुनन स्वराज का आहवान नेताजी सुभाज संद्र बोच के नेत्रुत्व में आजाधिन फोच का दिल्ली मार्च दिल्ली चलो ये नारा आज पर हिंदुस्तान भूल नहीं सकता है 1942 का अवे विश्मन ये अंदोलन अंग्रे जो भारत छोड़ का वद्गोश ऐसे कितने ही अंगिनत पड़ाव जिन से हम प्रिर्णा लेते हैं उर्जा लेते हैं ऐसे कितने ही हुतात्मा सेनानी है जिनके प्रती देश हर रोच अपनी करतग्यता व्यक्ष करता है 1857 की क्रांती के मंगल पांडे ताट्या तोपे जैसे वीर हो अंग्रेजों की फोज के सामने निर्बिक गरजना करने वाली राणी लक्ष्मी बाई हो कित्तुर की राणी चन्नमा हो राणी गाडी न्लू हो चंदर से खराजार रामपसाद बित्मल बगत सी सुख़देव राजगुरू अत्पाउल्ला खा गुरुरामसी टिटुस जी पोल रामा सामी जैसे वीर हो या फिर पंडित नहरू, सरदार पटेल, बावासाब आमबेड कर, सुभास चंदरबोत, मौलाना आज़ाद, खान अब्दुल गफार खान, भीर सावर कर, जज़ अंगिनत जन्नायत ये सभी महान व्यक्तित्व आज़ादी के आंदोलन के प्रसदर्शक रहे हैं, आज़ी के सपनों को भारत बनाने के लिए, उनके सपनों का भारत बनाने के लिए, हम सामुहिक संकल्प ले रहे हैं, इनसे प्रेरना ले रहे हैं, साथियों हमारे स्वाधिन्ता संग्राम में ऐसे भी कितने आंदोलन है कितने ही संगर्ष है जो देश के सामने उस रूप में नहीं आये जैसे आने चाहिए थे ये एक एक संग्राम संगर्ष अपने आप में भारत की असत्य के खिलाब सत्य की शसक्त गोशनाये है ये एक एक संग्राम भारत के स्वाधिन सभाव के सबूत है ये संग्राम इस बात का भी साख्षात प्रवाण है कि अंधियाएं शोशन और हिंसा के खिलाब भारत की जो चेतना राम के युग में थी महा भारत के कुरुक्षेत्र में थी हल्बी घाटी की रण भूमी में थी सिवाजी के उद्गोश में थी वही सास्वत चेतना वही अदम में शावरिय भारत के हर खेत्र हर वर्ग और हर समाज ने आजहादी की लड़ाई में अपने भीतर प्रज्वलित करके रखा था जननी जन्म भूमिष्च स्वरगाद अपिकरियसी यह मंत्र आज भी हमें पिलणा देता है आप देखिए हमारे सितियास को कोल आंदोलन हो या हो संगर्ष खासी आंदोलन हो या संथाल क्नांती कछोहा कछार नागा संगर्ष हो या कूका आंदोलन भील आंदोलन हो या मुंडा क्रांती सन्यासी आंदोलन हो या रमोसी संगर्ष, कितूर आंदोलन, त्रावनकोर आंदोलन, बारडोली सत्यागरह, चमपारन संत्यागरह, संभलपूर संगर्ष, चुवार संगर्ष, बुंदेर संगर्ष, ऐसे कितने ही कितने ही संगर्ष और आंदोलनों ने देश के हर भूभा को हर कालखंड में आजादी की जोती से प्रज्वलीत रखा इस दोरान हमारी सिख गुरु परंप्रा ने देश के संस्कृति अपने रिती रिवाद के रक्षा के लिए हमें नहीं उर्जादी प्रेरादी त्याग और बलीदान का राष्टा दिखाया और इसका एक और अहम पक्ष है जो हमें बार बार याद करना चाहिए साथियों आजादी के आंदोलन के इस जोती को निरंतर जागुरुत करने का काम पूर पश्चे मुत्तर दक्षेन हर दिशा में हर शेत्र में हमारे संतों ने मांतों ने आचारियों ने बगवदों निरंतर किया था एक प्रकार से भक्ति आंदोलन ने राष्ट व्यापी स्वाधिनत आंदोलन की पिठी का तयार की थी पूर्वों में चैतन्य महाप्रभू राम्त्रशा परमौस स्रिमत संकर देव जैसो संतों के विचारों ने समाच को दीशा दी अपने लक्ष पर केंद्रीत रखा पच्चिम में मिराबाई एकनाथ तुकाराम रामदाथ नर्शी मैता हुए उत्तर में संतरामानाथ निमबकार चारिय भलभा चारिय रामानुजा चारिय हुए बक्ति कान के इसी खंड में मलिक महबन जैसी रस्खान सुर्धास केश्रवदात विध्यापती जैसे मानुभावों ने अपनी रच्चनाओं से समाज को अपनी कम्यां सुधारने के लिए किया ऐसे अनेकों व्यक्तित्वों के कारण यह अंदोलन छेत्र की सीमा से बाहर छेत्र की सीमा से बाहर निकल करके पूरे भारत के जन जन को अपने आप में समेट लिया आजादी के नसकीं के अंदोलनों में ऐसे कितने ही सेनानी संत आत्माएं ऐसे अनेक वीर बलिदानी हैं जिनकी एक एक गाथा अपने आप में इतिहास का एक एक स्वर्णिमद्या है हमें इन महानायकों महानायकों उनका जीवन इतिहास भी देश के सामने पहुचाना है इन लोगों की जीवन गाथाएं उनके जीवन का संगर्ष हमारे स्वतंत्रत आंदोलन के उतार चड़ाओ कभी सभलता कभी असभलता हमारी आज की पीड़ी को जीवन का हर पाट सिखाएगी एक जुड़ता क्या होती है लक्ष को पाने की जिद्ध क्या होती है जीवन का हर रंग वो और बहतर तरीके से समझेंगे भाई और बैनों आपको याद होगा इसी भूमी के वीर सपूत शाम जी कृष्ट वर्मा अंग्रेजों की धर्ती पर रहकर उनकी नाक के नीशे जीवन की आखरी सांथ तक आजादी के लिए संगर्श करते रहे लेकिन उनकी अस्थियां साथ दसकों तक इंतजार करती रही कि कम उने भारत माता की गोद नसीब होगी आखिर कर 2003 में विदेश से शाम जी कृष्ट वर्मा की अस्थियां मैं अपने कन्ने पर उठा करके लिए आया था ऐसे कितने ही कितने ही सेनानी है देश पर अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोग है देश के कौने कौने से कितने ही दलीद आदिवाती मैलाए और युवा है जिन्नोंने असंकी के तब और त्याक किये याद करिये तमिल नाडू के 32 वर्षे नौजवान कोडी का तुमरन उनको याद कीजिए अंग्रेजों ने उस नौजवान को सीर में गोली मार दी लेकिन उन्होंने मरते हुए भी देश के जंडे को जमीन में नहीं गिरने दिया तमिल नाडू में उनके नाम से ही कोडी कात शब्द जुड गया जिसका आर्थ है जंडे को बचाने वाला तमिल नाडू की ही वेलू नाचियार वो पहली मारानी थी जिनों अंग्रेजी हकुमत के खिलाब लडाई लड़ी थी इसी तरह हमारे देश के आदिवासी समाज ने अपनी वीरता और पराक्रम से लगातार विदेशी हकुमत को गुटनों पर लाने का काम किया जारखण में भगवान बिर्सा मुंडा उन्होंने अंगेरी जोको चुनोती दी थी तो मुर्मु भाईयों ने संथान आंदोलन का नेत्रुत्व किया था ओडिशा के चक्रा विशोई ने लडाई छेड़ी तो लक्ष्मन नायग ने गांधिवादी तरीकों से चेतना फैलाई आंदर परदेश में मन्यम विरुडी यानी जंगलों के हीरो अल्लूरी स्थिरा राम राजु ने रंपा आंदोलन का बिगल फुका था पाशल्था खुंग चेराने मिजोराम की पाहडियों में अंग्रेजों से लोहा लिया था अपनों देखुतेले साबर मतीरे अम्रोत महस्षबर उदगाटनी समार हो एपंग उदगाटनी समार हो रे प्रदान मंत्रे नरेंदर मोदी एहाक को उदगाटन करिछेंती आसित्त सेमध्य समभधन रखुतेले स्वाधिन वत्तारों पाचास्तरी बड़ सब पुर्ती अबस सरे एई उदगाटन करा जेछें समसर्चे ब्रेटिन को एटर कुछो नवस्कार